खाली में कसौटी की दोनों लीड अक्ट्रसेज हिना खान और एरिकर फर्नांडेस से जुड़ी एक बड़ी खबर सामने आई खबर के मताबिक ओन स्क्रीन जहां इन दोनों की बिल्कुल नहीं बनती तो वहीं ओफ्स्क्रीन भी इनके रिष्टे में सब कुछ ठीक नहीं है ऐसा कहा गया रिपोर्ट्स की माने तो दोनों काफी प्रोफेशनल हैं डिरेक्टर के कट बोलने के बाद दोनों आपस में कोई बात नहीं करती वल आपको बदा दें कि इस तरह की रिपोर्ट्स के बाद फैंस के मन में अब यही सवाल उठा कि आखिर इसकी वजह क्या है आखिर ये दोनों एक दूसरे से बात क्यों नहीं करती क्या इन दोनों के बीच किसी बात को लेकर कोई कोल बॉर्ट चल रही है वल इन तमाम सवालों की बीच अब हिना खान ने रियाक्ट किया है जी हाँ फाइनली हिना ने अपने और एरिका की रिष्टे को लेकर बड़ी बात कही है हिना ने माना है कि वो और एरिका एक दूसरे की दोस्त नहीं है दरसल बॉम्बे टाइम्स को दिये इंट्वियो में हिना ने ये बात कही है इंट्विय के दौरान जब हिना से उनके और एरिका के दिश्टे पर सवाल किया गया तो उन्होंने बोला कि एरिका एक अच्छी लड़की है लेकिन वो दोनों दोस्त नहीं है हिना कहती है इसके बात हिना ने आगे इस इंट्विय में कहा कि जरूरी नहीं कि दो अच्छे लोग दोस्त भी हो हिना कहती है एरिका is a very sweet girl. In fact, everyone in the team is nice. Sometime, you connect with people instantly. Or you take time. There are also times when two people are good individually, fails to gel well with each other. शादियां भी तूर जाती है In Erika and my case, we have known each other for just 2-3 months. The other actors share a great rapport with each other इन दोनों के बीस्ट भले ही कोई दोस्ती नहीं है लेकिन ये दोनों एक दूसरे की दुश्मन भी नहीं है और ऐसे में अगर हम बात करें शो में इन दोनों की performance की तो विवियूर्स को इन दोनों की performance ही काफी धमदार लगती है दोनों अपने अपने रोल को काफी अच्छे से निभा रही है तो बैसे में एरिका के साथ अपने रिष्टे पर हिना ने जिस तरह खुलासा किया है उसे जानने के बाद हम तो अब यही उम्मीद करते हैं कि हिना के शो छोड़ने से पहले शायद एरिका और हिना दोनों दोस्त बन जाएं तो अब क्या कहना है इस पर आपका कमेंट में ज़रूर बताईए